नमस्कार, गुजरात में COVID-19 की जो परिस्तती कल के प्रेस कॉन्फरेंस के बाद अभी तक की जो सूचना इस प्रकार से हैं, कि आज 25 नए पॉजिटिव केस आए हैं, आज एक दुखद अवसान भी हुआ है, आज के जो 25 केस हैं, इसमें से 23 अमदाबाद के हैं, दो आनन जिल के हैं, और अभी तक जो टोटल 493, 493 केस हैं, उसमें से 44 यानि के 44 लोग ऐसे हैं, जो बिस्चार्ज होके वापस घर गए हैं, और अभी जो आक्टिव हैं, 426 यानि के 426 जितने लोग अभी पेशन्स, ट्रीटमेंट ले रहे हैं, इसमें से 422 लोग बिल्कुल स्टेबल है और चार लोग वेंटिरेटर्स पर हैं, और इस तरह से टेस्टिंग के अगर आँख हम बताएं, तो अभी तक कुल हमने 10,994 लोगों की टेस्टिंग की हैं, और इसमें से 493 पॉजिटिव निकले हैं, और 116 पेंडिंग हैं, और इसी तरह से लास्ट 24 घंटे में 2663 टेस्ट किये गए हैं, जिसमें से 61 पॉजिटिव पाए गए हैं, सवेरे जो अब की परिस्टती है, कल शाम के प्रेस कॉन्फरेंस से लेके अब तक 1522 टेस्ट किये गए हैं, जिसमें से 25 पॉजिटिव हैं, आज एक खास अनुरोद करेंगे कि आयूश मंत्राले के जो गाइडलाइ हमारे यहां युनानी और सिध्धा का उतना प्रचलन नहीं है, और इसमें जो भारत सरकार के सब वरिष्ट तजगन हैं, उनकी जो गाइडलाइन्स आई हैं, उसी का अक्षर सहा अनुपालन हमारी गुजरात सरकार ने भी की है, और जैसे हमारे माननियर प्रदान मंत्रीज जी ने काया है कि जितना हो सके अगर इन सब मेथर्ज को हम अपनाएं, तो हमारी रोक प्रतिकारक शक्ती, इम्यूनिटी बढ़ सकती है, तो इसमें ऐसे सुझाव है कि साथ दिन तक समसम वट्टी, दो दो गोली अगर दिन में लिया जाए, दो बार, तो ये यूसफुल र ऐसे ही एक होमियोपथी की एक दूसरी ऑप्शन है, अगर किसी को होमियोपथी में जादा लगाव हो, तो आर्सेनिक, आर्सेनिकम आल्बम थर्टी पोटनसी वाली जो दवाई है, वो हम दिन में दो बार चार छोटी गोली इसको लेनी होती है, चार दिनों तक, और इसका एक बड़ा एक ड्राइव हम लोगों ने पाटन और साबर काथा में भी किया है, पर ये हमारी सभी आयुर्वेदिक दवाई, दवा खाने जो हैं और होमियोपथी के भी जो डिस्पेंसरीज हैं, इन सब में मिलेंगे, अगर आपको इच्छा होके आपको ये ट्रीटमेंट लेना है, इम्म्यूनिटी बिल्ड करने के लिए आपकी रोग प्रतिकारक शक्ति को बढ़ाने के लिए, तो 104 104 नंबर पर फोन करेंगे, तो आपको बताया जाएगा कि आपके घर के नजदीक किस सेंटर से आपको ये दवाई मिलेगी, तो वहाँ आप ये बिल्कुल ले सक और इससे हम आशा करेंगे कि आपकी इम्म्यूनिटी बिल्ड हो, नमस्कार.